दोस्तों, डार्क मैटर क्या होता है? जानिए. वैज्ञानिक अभी तक इसकी खोज में लगे हुए हैं कि डार्क मैटर क्या है. आज तक यह रहस्य बना हुआ है कि डार्क मैटर किस चीज से बना है. ऐसा माना जाता है कि अंतरिक्ष का 95 फीसद हिस्सा डार्क मैटर और डार् और ब्रह्मांड के ब्लैक होल को भी, दोनों ही की उपस्थिती का असर जबरदस्थ होता है। वैज्यानिक शोध से पता चला है कि हमारे आसपास हमारा एक समानांतर संसार है, जो दिखाई नहीं देता हो सकता है कि वह एंटी मैटर हो। वैज्यानिकों के अनुसार डार्क मैटर और डार्क एनर्जी ही वह एक कड़ी है जिसने इस समूचे ब्रह्मांड को एक क्रम बध्ध ढंग से बांध रखा है। डार्क मैटर ऐसे पदार्थों से मिलकर बने हैं, जो न तो प्रकाश छोड़ते हैं, न सोकते हैं और ना ही परावर्तित करते हैं। इस कारण इसे अभी तक देख पाना संभव नहीं हो पाया है। आकाश गंगाओं की खोज में तारों का पीछा करते हुए वैज्ञानिकों ने डार्क मैटर को खोजा, लेकिन वो इसके बारे में कभी सही जानकारी नहीं जुटा सके। रिसर्च से यह पता चला कि सभी आकाश गंगा के ग्रह, तारे और नक्षत्र ग्रेविटेशनल बाइंडिंग एनर्जी के कारण स्थिर है। परंतु कैलकुलेट करने पर पता चला कि गुरुत्वा कर्शन शक्ती इतनी नहीं है कि वह आकाश गंगा को थाम सके। मतलब कुछ और ही अज्याद चीज है जो इन्हें थाम रही है। अन्य था, अब तक गुरुत्वा कर्शन शक्ती कमजोर हो गई होती। और सभी ग्रह, नक्षत्र तारे अपने परिक्रमापत से भटक गए होते। इसी सोच ने डार्ट मैटर की अवधारणा को बल दिया। डार्ट मैटर ही वह मैटर है जो इस प्रमाण को द्रव्यमान दे रहा है। इसके अलावा एक और प्रमाण बुलिट तारा समूह के अध्ययन के दौरान मिला जब दो गैलेक्सी के टकराव से ये समूह बना। उन्होंने एक तकनीक खोजी जिसे ग्रैविटेशनल लेंसिं वह उसके सामान्य पदार्थ के द्वारा संभव नहीं है। और इससे यह भी पता चला कि गैलेक्सी में सामान्य पदार्थ की तुन्ना में डार्क मैटर की मात्रा ज्यादा होनी चाहिए। दोस्तों आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक कर दें।